नमस्कार, स्वागत है आपका न्यूज लॉन्चर पर। मैं हूं Ashok Wankhede, लेकर आया हूं आपका अपना कार्यक्रम द एक्सरे। खबर कर्नाटक से है और कर्नाटक से खबर यह है कि ED ने siddaramaiah के खिलाफ केस दर्ज किया। जब मैं उसको एक्सरे के थ्रू देखता हूं तो मुझे बहुत सारी चीजें दिखती है, उसमें न्यूज लॉन्चर के कुछ पुराने कार्यक्रम भी दिखते हैं। हमने दो महीने पहले एक कार्यक्रम किया था, उसमें हमने कहा था कि ED के रडार पे कौन-कौन है, किस पे एक्शन हो सकती है। अरविंद केजरीवाल जेल जा सकते हैं, हेमंत सोरेन जेल जा सकते हैं, तेजस्वी रडार पे है, अभिषेक बनर्जी रडार पे है, siddaramaiah रडार पे है, शरद पवार रडार पे है, ठाकरे परिवार रडार पे है। और हमने कहा था कि कहीं ऐसा ना हो जाए कि तीन चार चीफ मिनिस्टर इकट्ठा जेल में हो, क्योंकि उधर स्टालिन भी रडार पे था। केजरीवाल जी का आपको सबको पता है, हेमंत सोरेन का आपको सबको पता है, और अब बारी है siddaramaiah जी की, जो कर्नाटक के मुख्यमंत्री हैं। कर्नाटक में विधानसभा चुनाव के बाद से भाजपा भयानक परेशान थी, क्योंकि लोकसभा के पूर्व जहां उन्हें लग रहा था कि कर्नाटक के मुख्य द्वार से वो दक्षिण भारत में अपनी विजय यात्रा शुरू करेंगे। कर्नाटक में क्लीन स्वीप किया था पिछली बार, इस बार फिर क्लीन स्वीप होगा। उसके बाद तेलंगाना में हम हाथ मारेंगे, आंध्रा में हम चंद्रबाबू नायडू के साथ है, और फिर केरल और तमिलनाडु में एक किस्मत आजमाएंगे। प्लान बहुत फुल प्रूफ था, लेकिन राहुल गांधी की पदयात्रा और कर्नाटक कांग्रेस के यूनाइटेड लड़ाई ने भाजपा को वहां साठ पे लाया, मात्र साठ विधायक। भाजपा सदमे में आ गई। तब से लेकर अब तक कर्नाटक के वर्तमान सरकार को डिस्क्रेडिट कैसा करना, अविश्वसनीयता उनकी कैसी लोगों के बीच मिलाना, इसका लगातार प्रयास चालू है। कर्नाटक में भाजपा बौखलाई हुई है। अंदरूनी झगड़े पीक पे होते हुए भी लगातार दिल्ली का इंटरवेंशन इसलिए होता है कि आप बाद में लड़िए, पहले siddaramaiah को देखिए।
siddaramaiah के पत्नी ने एक जमीन डेवलपमेंट अथॉरिटी को दी थी। कर्नाटक में एक कानून है या एक प्रोविजन है कह सकते हैं कि यदि कोई जमीन डेवलपमेंट के लिए सरकार लेती है तो उसके बदले में उसे पैसा चाहिए तो पैसा मिलता है, या फिर कुछ जमीन उसे दूसरी जगह दी जा सकती है। तो आरोप यह है कि मैसूर डेवलपमेंट अथॉरिटी में बहुत सारे प्लॉट्स siddaramaiah के पत्नी के नाम चले गए। siddaramaiah जी का कहना है कि मेरे पत्नी की जमीन एक जगह की वो सरकार ने डेवलपमेंट के लिए ले ली और हमारे एग्रीमेंट के मुताबिक सरकार हमें मुआवजा जमीन के रूप में ही देगा, तो ये प्लॉट आवंटन उसमें है। बीजेपी का कहना है कि जो जमीन सरकार ने ली वहां सर्कल रेट कुछ और थे और जहां कंपेंसेशन के नाम पे प्लॉट्स दिए गए प्राइम एरिया में उसकी सर्कल रेट कुछ और है और ऐसा करीब करीब 4000 करोड़ का घोटाला है। इसके लिए बंगलुरु टू मैसूर बाकायदा पदयात्रा निकाली बीजेपी ने, साथ में जनता दल यस भी सहयोगी रहा। उसके बाद जब ये मामला राज्यपाल के पास गया तो राज्यपाल थावरचंद जी गहलोत ने 16 अगस्त को भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम 1988 की धारा 17 ए और भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता 2023 की धारा 218 के तहत siddaramaiah के खिलाफ एफआईआर दर्ज करने का परमिशन दी। अब इसके बाद siddaramaiah तुरंत हाईकोर्ट चले गए। जब वो हाईकोर्ट चले गए तो हाईकोर्ट ने उनके एप्लीकेशन को रिजेक्ट करते हुए उसके बाद siddaramaiah हाईकोर्ट गए। उच्च न्यायालय, कर्नाटक उच्च न्यायालय ने राज्यपाल के आदेश को बरकरार रखते हुए siddaramaiah के एप्लीकेशन को रिजेक्ट किया, रद्द किया। इसी बीच में सीबीआई की मांग उठने लगी। भारतीय जनता पार्टी जो वहां विपक्ष में है वो कह रही थी कि इसमें सीबीआई जांच हो, लेकिन इसी बीच कर्नाटक गवर्नमेंट ने सीबीआई को कर्नाटक के अंदर बैन कर दिया। तो अब ज्यादा टाइट शिकंजा कसने के लिए केंद्र ने ED को उतारा। अब ED ने इस एफआईआर की संज्ञान लेते हुए कर्नाटक के मुख्यमंत्री siddaramaiah, फिर उनकी पत्नी बीएम पार्वती, उनके साले मल्लिकार्जुन स्वामी और देवराजू जिसने ये जमीन उपहार में दी थी, इन तमाम लोगों के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग का चार्ज लगाते हुए ED ने इन्हें आरोपित किया।
अब सवाल ये उठता है कि भ्रष्टाचार हुआ नहीं हुआ ये तो बाद में होगा, लेकिन अब ED एक दो बार पूछताछ करने के बाद ये तय है कि पूरा प्रयास होगा कि महाराष्ट्र और झारखंड के चुनाव के बीच में siddaramaiah को अरेस्ट करेगी। एक मुख्यमंत्री और जेल जाएगा। छिहत्तर साल के हैं, उनका इस्तीफा होगा, उनके जगह कोई नया मुख्यमंत्री आएगा, वो मुख्यमंत्री siddaramaiah गुट का होगा या फिर शिवकुमार होंगे। शिवकुमार के ऊपर ऑलरेडी केसेस चल रहे हैं, तो क्या कोई तीसरा नाम होगा? ऐसे में क्या कांग्रेस बनी रहेगी या कांग्रेस यदि टूटती है तो फिर भाजपा क्या कोई नया खेल करेगी? कुल मिलाकर हाथ से गया कर्नाटक फिर छीनने की यह तैयारी है। यदि मनी लॉन्ड्रिंग का ही मामला इतना तेज है तो ऐसे देश में विभिन्न केसेस रोज आते हैं जहां ED को बोला जाता है कि ये मनी लॉन्ड्रिंग का मामला है। हमने देखा जब ऐसा ही लैंड डील का मामला हेमंत सोरेन का आया था तो हेमंत सोरेन को भी पांच महीने जेल में रखा गया। लोकसभा के चुनाव में उनको बाहर नहीं आने दिया। लोकसभा चुनाव के बाद जब उनको जमानत मिली तो कोर्ट ने यह टिप्पणियां की थी कि जिस साढ़े आठ एकड़ जमीन का जिक्र हेमंत सोरेन के इस ED के केस के साथ है, वो जमीन कहीं से भी हेमंत सोरेन के साथ कोई संबंध है ये दिखता नहीं, और उसके बाद हेमंत सोरेन को जमीन दे दी। अक्सर ED केस तो बना देता है लेकिन सजा दिलवाने में नाकामयाब होती है, और इसका मुख्य कारण यह है क्योंकि ये कहीं ना कहीं राजनीति से प्रेरित है। इससे बड़े मामले, जैसे मैं हमेशा कहता हूं कि गुजरात सरकार ने स्वयं अडानी जी को पत्र लिखकर कहा कि आपने एनर्जी चार्जेस के नाम पे तीन हजार नौ सौ करोड़ रुपए गुजरात गवर्नमेंट से ज़्यादा लिए। आपने जो बिल पेश किए, जो कोयला आपने जिस रेट में खरीदा, वो अंतर्राष्ट्रीय रेट के हिसाब से कई गुना ज़्यादा था। इसका मतलब अडानी जी ने जो कोयला खरीदा और जिसका बिलिंग सिंगापुर, यूएई और हांगकांग में हुआ है, वहाँ अंतर्राष्ट्रीय स्तर की जो कीमतें थी कोयले की, उससे कई गुना ज़्यादा महंगा कोयला लेकर वो पैसा उन देशों में भेजा। इसी को मनी लॉन्ड्रिंग कहते हैं। ये मामला सबके सामने होते हुए भी ED चुप है क्योंकि वो सरकारी दामाद है। जहां जहां विपक्ष की सरकारें हैं वहां का भ्रष्टाचार भ्रष्टाचार होता है। जहां जहां डबल इंजन की सरकार है वहां डबल सदाचार राष्ट्रवाद के तड़के के साथ होता है। कल siddaramaiah सपोज भाजपा का चोला पहन लेते तो फिर एक क्लोजर रिपोर्ट आएगी कि इसमें हमको कुछ खास मिला नहीं, गलतफहमी हो गई थी और siddaramaiah फिर बीजेपी के नेता बन के वहां घूमेंगे। ये पैटर्न 2014 से लेकर 24 तक हम लगातार देखते आ रहे हैं। लेकिन हाँ, जो siddaramaiah की तासीर है वो लड़वैया है, वो लड़ेंगे, जेल भी जाएंगे तो जेल से बाहर निकलकर फिर खुल के आएंगे। कुल मिलाकर एक और मुख्यमंत्री मुझे जेल जाता हुआ दिखाई देता है। अगली बारी तेजस्वी की है या ठाकरे परिवार की है, स्टालिन की है कि बंगाल की मुखर्जी की है, पता नहीं। लेकिन राज्यपाल ने दिया हुआ परमिशन, ऐसे कई राज्यपाल हैं जहां बीजेपी की सरकार है, जहां लोग राज्यपाल के पास एक्शन के लिए लगातार एप्लीकेशन लगा रहे हैं, लेकिन उन राज्यपालों के कान पे जू रेंग लेती है, क्योंकि उन्हीं की सरकार, वही राज्यपाल, केंद्र भी उनका, सब मिली भगत से सारे भ्रष्टाचारियों पे चद्दर डलती है। siddaramaiah को न्यूज़ लॉन्चर प्रोटेक्ट नहीं करता। siddaramaiah ने जो कहा किया है वो भ्रष्टाचार हम भी मानते हैं, लेकिन इससे ज़्यादा के भ्रष्टाचार जो येदियुरप्पा के है या उसके पहले के सरकार के हैं, उस मामले में ED कोई संज्ञान लेने को क्यों तैयार नहीं? सवाल ये है। सवाल siddaramaiah भ्रष्ट है या नहीं है, सवाल कांग्रेस भ्रष्ट है या नहीं है, सवाल ED भ्रष्टाचार को किस चश्मे से देखती है। यदि ED भ्रष्टाचार को सिर्फ भगवे चश्मे से देखती है या भाजपाई चश्मे से देखती है, तो फिर उन्हें जहां डबल इंजन की सरकारें हैं वहां सब चंगा नजर आता है, और जहां जहां विपक्ष की सरकारें हैं वहां उन्हें कहीं ना कहीं बड़ा भ्रष्टाचार नजर आता है। यदि ED में दम होता तो इलेक्ट्रॉल बॉन्ड का नग्न सत्य लोगों के साथ आने के बाद शायद ही कोई राजनीतिक दल होता जहां ED एफआईआर दर्ज नहीं करती। लेकिन फिर ED भी पिंजरे का तोता है। चाहे सर्वोच्च न्यायालय कितना भी कमेंट करे, कितने भी लताड़े हैं, मैं हमेशा कहता हूं निर्लज्जता का अमृतकाल चल रहा है, शर्म है कि आती नहीं, और ऐसा ही प्रकोप लगातार चलता रहेगा। आज एक्सरे में इतना ही, कल फिर आता हूं किसी विषय के साथ, तब तक के लिए नमस्कार। देखते रहिएगा न्यूज़ लॉन्चर।